नमस्कार दोस्तों 6 जून 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। पाँच आर्टिकल्स आपके साथ डिस्कस करूँगा कौन कौन से? वैसे तो छह आर्टिकल्स आज छपे हैं तो जो मोदी नॉमिक्स वाला आर्टिकल है ऑब्वियस सी बात है कहीं ना कहीं ये बीजेपी सरकार को क्रिटिसाइज कर रहा है। और people not code shape norms ये भी डेमोक्रेसी से रिलेटेड एक आर्टिकल है। ये दो आर्टिकल्स मैं डिस्कस कर नहीं रहा हूँ, ये थोड़ी फिलोसफी ज़्यादा बता रहे हैं और वैसे नॉलेज के पर्सपेक्टिव से या न्यूज़ के पर्सपेक्टिव से थोड़ा कम बता रहे हैं। तो इन दोनों को छोड़ के IPEF Indo Pacific economic framework इसके रिस्पेक्ट में क्या बताया गया है? टेनिस की फॉल्ट लाइंस को लेके, बीजेपी और एआईएडीएमके की जो लड़ाई चल रही तमिलनाडु में इसको लेके, अभी रिसेंटली जो Bypolls हुए हैं उड़ीसा, उत्तराखंड और केरला में इसको लेके और बूस्टर डोज को लेके जो पाँच आर्टिकल्स हैं, इनको मैं यहाँ पे डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूँगा। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, आपको लेक्चर की पीडीएफ और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएँगी। करंट अफेयर्स आज की डेट में विनीत सर आपके लिए अपलोड करके देंगे, हो सके दोस्तों तो ज्वाइन बटन दबा के और सुपर thanks का ऑप्शन दबा के हेल्प करें। इसका टाइटल है the IPEF holds promise but there are perils too. देखिए 23 मई को जो बाइडेन के एडमिनिस्ट्रेशन एक सिग्निफिकेंट स्टेप लिया और जो ओबामा के समय पे पॉलिसी थी यूएस की पिवट टू एशिया, इसको यहाँ पे IPEF के through Indo Pacific economic partnership framework के थ्रू पुटअप करने की कोशिश की। इसका फुल फॉर्म है Indo Pacific economic framework for prosperity. Partner countries कौन? Austria, Australia, Brunei, Republic of Korea, Japan, Indonesia, India, Malaysia, New Zealand, Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam और यूनाइटेड स्टेट्स। कुछ जो आप कह लो बिल्कुल ही दोस्त कंट्रीज हैं चाइना की, जैसे कि कंबोडिया हो गया, लाओस हो गया, इन्होंने ज्वाइन नहीं किया है किसको, आपका आईपीएफ फ्रेमवर्क को। फिर आगे बात की जाए भैया, बराक ओबामा का एक पेट प्रोजेक्ट था ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप, अब ये तो बन नहीं पाया। इस कंटेक्स्ट में ये जो आईपीईएफ फ्रेमवर्क है, ऐसा बताया जा रहा है कि पोटेंशियली इसको रिप्लेस कर सकता है। इंडो पैसिफिक रीजन में जो अमेरिकन इनिशिएटिव है, जो कि भाई आसपास की लाइक माइंडेड कंट्रीज को अपनी तरफ खींचेगा, उस रिस्पेक्ट में आईपीएफ एक इंपॉर्टेंट प्रॉमिसिंग रोल रखता है। फिजी, देखिए वैसे तो बताया जा रहा है कि इस पर्टिकुलर इनिशिएटिव के बारे में पिछले साल से ही सोचा जा रहा है। अक्टूबर 2021 में जो बाइडेन साहब ने ईस्ट एशिया समिट के समय पे अपना लेक्चर दिया था, उस समय पे आईपीएफ की जितनी मेंबर कंट्रीज है सब प्रेजेंट थी एक्सेप्ट फिजी। तो उस समय से ही ऐसा बताया जा रहा है कि बैक चैनल टॉक शुरू हो गए हैं कि इस प्रकार का कोई फ्रेमवर्क यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। और इस फ्रेमवर्क में भी जो टीपीपी वाला रोल था, ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप जो बराक ओबामा ला रहे थे, तो मेड इन अमेरिका टैग को पूरी दुनिया में पॉपुलर करने की कोशिश कर रहे थे। कुछ कुछ हद तक वही आईपीईएफ के थ्रू करने की कोशिश की जाएगी। अमेरिकन वर्कर्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाएगी। At the same point of time जो पार्टनर कंट्रीज है उनकी इकोनॉमी को भी बेनिफिट पहुंचाया जाए। और बेसिकली दो रोल हैं इसके, दो ऑब्जेक्टिव्स हैं, यूएस को इकोनॉमिक लीडरशिप प्रोवाइड करना और चाइना की हेगेमोनी को चैलेंज करना, खासकर पैसिफिक रीजन में, खासकर साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशियन रीजन में। ओके, तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। इस आईपीएफ फ्रेमवर्क के बारे में पब्लिक कमेंट्स मंगवाए थे बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने मार्च में, और ये जो चार पिलर्स यहाँ पे डिसाइड किए गए, इन चार पिलर्स को लेके ओवरऑल बातचीत को आगे बढ़ाने की कोशिश की गई।
ये चार पिलर्स हैं कौन कौन से, तो मैं पहले ही बता चुका हूं, फिर से बता रहा हूं। फेयर एंड रेजिलिएंट ट्रेड, फिर सप्लाई चेन रेजिलियंसी, फिर क्लीन एनर्जी डीकार्बोनाइजेशन और फिर टैक्स और एंटी करप्शन। इन चारों पिलर्स में सारी कंट्रीज आपस में एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट करेंगी। बस trade exemptions, trade tariff exemptions नहीं दिए जा रहे, ठीक है। IPEF का फ्रेमवर्क अब तक जो you know diverse view points रखता है, जो अपनी रीच रखता है, वो रीच काफी बड़ी है। बट जो टैरिफ एग्जेम्पशंस है ना, टैरिफ एग्जेम्पशंस मतलब इंडिया से कोई सामान निकल के यूएस में गया तो उसके ऊपर ड्यूटी कम लग रही है, यूएस से सामान निकल के इंडिया के अंदर आया तो ड्यूटी कम लग रही है। तो basically this is not a proper trade agreement. लेकिन ट्रेड एग्रीमेंट के अलावा ये IPEF की जो पॉसिबिलिटीज हैं वो बहुत ज्यादा है। और इस IPEF के फ्रेमवर्क को बड़ी बड़ी कंपनियों, Google, Microsoft, IBM, Intel, Cargill, सबने सपोर्ट किया। Biotechnology innovation organisation, pharmaceutical research and manufacturers of America, इन सबने IPEF के आइडिया को सपोर्ट किया है। और इस IPEF के आइडिया को यूएस कांग्रेस में पहले भी डिस्कस किया गया रहा है, अभी भी डिस्कस किया गया और मोस्ट प्रॉब्ली यूएस कांग्रेस से भी इसको पास करा लेंगे। रीजन बीइंग कि यहाँ पे ट्रेड एग्जेम्पशंस अमेरिका को नहीं देने पड़ रहे। टीपीपी में अमेरिका को यही प्रॉब्लम आई थी कि कांग्रेस ने बोला था कि ट्रेड एग्जेम्पशन नहीं देना चाहते, अमेरिकन मार्केट का एक्सेस दूसरी कंट्रीज को मत दीजिए ड्यूटी फ्री। तो वो चीज यहाँ पे नहीं हो रही है किसमें, IPEF में। तो मोस्ट प्रॉब्ली यूएस कांग्रेस से भी पास हो जाएगा। इसके पॉजिटिव्स क्या क्या हैं, तो पॉजिटिव्स यही कि भाई अमेरिकन लेबर राइट्स, एनवायरनमेंट और climate, digital economy, agriculture transparency, regulatory practices, सब पे ध्यान दिया जाएगा। फेयर और रेजिलिएंट ट्रेड की बात की जाएगी, सप्लाई लाइंस को फिर से अमेरिका में शिफ्ट करने की बात की जाएगी। अब यूएस यहाँ पे इतना शाड़ा है कि IPEF के फ्रेमवर्क में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट को नहीं इंक्लूड किया है। मतलब इस IPEF फ्रेमवर्क के अंदर यूएस की जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है ये ये पार्टनर कंट्रीज को नहीं देंगे। तो बेसिकली यहाँ पे इंगेज तो कर रहे हैं, लेकिन इंगेज करने के साथ साथ अपने जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स है वो यूएस अपने पास रखना चाहता है और बाकी कंट्रीज को बेनिफिट होगा, लेकिन बेनिफिट थोड़ा लिमिटेड होने वाला है। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोविड नाइनटीन की जो वैक्सीन टेक्नोलॉजीज है इसके रिस्पेक्ट में हो सकता है कि कुछ आगे बढ़े बात। अब कोविड नाइनटीन की टेक्नोलॉजीज को तो बहुत पहले शेयर करना चाहिए था, ऑलरेडी बहुत लेट हो चुका है। फिर फेयर एंड रेजिलिएंट ट्रेड के अंदर मोस्ट प्रॉब्ली ये जो IPEF का फ्रेमवर्क है इसमें चाइना की जो सप्लाई चेन्स है, चाइना में जो यूएस की सप्लाई चेन्स है, इसको यूएस के अंदर वापस या बाकी IPEF कंट्रीज के अंदर खिसकाने की कोशिश की जाएगी। तो नो डाउट इंडिया जैसी कंट्रीज के लिए, इंडोनेशिया के लिए IPEF यूजफुल हो सकता है। लेकिन जो दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, एक तो है टैरिफ कंसेशंस और दूसरा टेक्नोलॉजी, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, ये यूएस IPEF के फ्रेमवर्क के अंदर शेयर करने वाला नहीं है। इसीलिए यूएस के इंटेंशंस को कुछ कंट्रीज यहाँ पे क्वेश्चन कर रही हैं और ओवरऑल इस बात के ऊपर डाउट है कि IPEF का फ्रेमवर्क कितना मदद करने वाला है।
हाँ, लेकिन IPEF के फ्रेमवर्क के अंदर एक रेगुलेटरी कोहरेंस आएगा, कुछ रेगुलेटरी स्टैंडर्ड्स पुटअप किए जाएँगे, उसके बिहाफ पे ट्रेड को रेगुलेट किया जाएगा, ट्रेड बैरियर्स को चेकअप किया जाएगा, लेस डेवलप्ड कंट्रीज की मदद की जाएगी। हो सकता है कि आगे आने वाले समय में IPEF के अंदर एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर नेगोशिएशन शुरू हो जाए। अभी के लिए देखिए नेगोशिएशन शुरू नहीं है। फिर लेबर राइट्स के ऊपर भी यहाँ पे बातचीत होगी। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को इन्वॉल्व करके दुनिया भर में कोर लेबर स्टैंडर्ड्स क्या पुटअप करने हैं, इसके बारे में भी इस फ्रेमवर्क के अंदर बातचीत होगी। फिर जो यूएन एफ ट्रिपल सी का एजेंडा है कि भैया क्लाइमेट चेंज को कॉम्बैट करो, ओवरऑल you know मतलब लॉन्ग टर्म में इन्वायरमेंट और इकोलॉजी सस्टेनेबल होनी चाहिए, तो इस बात को भी ध्यान रखेगा कौन, IPEF। फिर भाई डिजिटल इकोनॉमी के रिस्पेक्ट में क्रॉस बॉर्डर डाटा फ्लोज और डाटा लोकलाइजेशन, इसके ऊपर IPEF ने एक प्रोग्रेसिव व्यू पॉइंट लिया है। पहले इंडिया जैसी कंट्रीज का जो लॉजिक होता था ना कि भाई इंडियंस का जो डाटा है जो कि फॉरेनर कंट्रीज स्टोर कर लेती हैं अपने नेटवर्क्स में फॉरेन में, वो नहीं होगा। मतलब IPEF के फ्रेमवर्क के अंदर डिजिटलाइजेशन के अंदर डाटा लोकलाइजेशन के नॉर्म्स को पूरा किया जाएगा। ओवरऑल एक कंट्री का डाटा उस कंट्री के बॉर्डर के अंदर ही रहेगा, रेडिली अवेलेबल टू दूसरी कंट्रीज नहीं रहेगा। क्योंकि अक्सर कर इंडिया के अंदर डिबेट उठती है कि फेसबुक, गूगल जैसे ऑर्गेनाइजेशंस को इंडियंस के बारे में भारत की सरकार से ज्यादा पता है, उनकी शॉपिंग प्रेफरेंसेस के बारे में, उनके मूवमेंट के बारे में। तो ये जो वैल्यूएबल डाटा है ये इंडिया के अंदर ही रहे, बाहर के कॉर्पोरेशंस के पास ना जाए, इस चीज को थोड़ा बहुत मीट कर सकता है IPEF। और एक तो टारगेट है ही IPEF का कि चाइना को यहाँ पे देखिए पुश बैक करना है। अब ओवरऑल लॉन्ग टर्म में ये IPEF India के लिए और बाकी कंट्रीज के लिए कितना यूजफुल होगा, कितना यूजफुल नहीं होगा, अभी तो देखो बातचीत की जा रही है और ये बातचीत चार पिलर्स के चारों तरफ घूम रही है। वो चार पिलर्स कौन है ये मैं आपको बता चुका हूं। एक पिलर है फेयर एंड रेजिलिएंट ट्रेड, एक है सप्लाई चेन रेजिलियंसी, एक है क्लीन एनर्जी डीकार्बोनाइजेशन और एक है टैक्स ऑफ एंटी करप्शन। मतलब टैक्स और करप्शन नहीं होना चाहिए, टैक्स प्रॉपर तरीके से भरो। सप्लाई चेन रेजिलियंसी मतलब एक कंट्री चाइना के ऊपर डिपेंडेंट ना हो। फ्री एंड रेजिलिएंट ट्रेड मतलब ट्रेड प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, ट्रेड बैरियर्स कम होना चाहिए, और क्लीन एनर्जी डीकार्बोनाइजेशन मतलब इन्वायरमेंटली सस्टेनेबल तरीके से काम करिए। तो ये बेसिक चार एजेंडे हैं यहाँ पे। इस एजेंडे में फेयर और रेजिलिएंट ट्रेड वाले केस में कितने टैरिफ वगैरह लगाए जाएँगे वो सब चीजें तब पूरी तरीके से डिसाइड हो सकती हैं, proper free trade agreement sign हो और फ्री ट्रेड एग्रीमेंट और टैरिफ रिलैक्सेशन का कोई भी पॉइंट नहीं है IPEF के अंदर। Let's see शायद आगे कुछ अलग निकल के आए। तो ये ओवरऑल आर्टिकल में बताया गया। मोदी नॉमिक्स के बारे में मैं ज्यादा बात नहीं करूँगा। मोदी जी की यहाँ पे बुराई की जा रही है, बीजेपी सरकार की बुराई की जा रही है, जिसको बुराई सुननी है तो आप जाके इस आर्टिकल को पढ़ सकते हो। कुछ बहुत स्टैटिस्टिक्स इंपॉर्टेंट तो नहीं दे रखे। Next, people not code shape norms, यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, इसमें भी कहीं ना कहीं global state of democracy report, Pew research centre Indian democracy के बारे में क्या बोल रहा है, दुनिया भर में रिटर्न कॉन्स्टिट्यूशन का कैसे मजाक उड़ाया जा रहा है, कैसे लिबर्टी, फ्रीडम और ह्यूमन राइट्स जैसे कॉन्सेप्ट को सिस्टमैटिकली इग्नोर किया जा रहा है, ये सब बताया है अरुण मेहरा जी ने। अगले आर्टिकल पे चलते हैं, फॉल्ट इन टेनिस। ये पर्टिकुलर आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है और ये रिसेंटली काफी न्यूज में भी रहा है। विंबलडन रो के बारे में तो आपने सुना ही होगा।
तो विंबलडन ने अपने यहाँ से रशियन और बेलारूसियन प्लेयर्स को खेलने से मना कर दिया। इस बात को लेके ये बोल दिया गया कि विंबलडन के अंदर जो भी टूर्नामेंट वगैरह होगा, उससे जो भी पॉइंट्स वगैरह अर्जित करेंगे ये प्लेयर्स, उन पॉइंटों को इंटरनेशनल रैंकिंग में कंसीडर नहीं किया जाएगा। जो women's ranking, men's ranking, doubles ranking निकलती थी ना, वो रैंकिंग में अब विंबलडन के पॉइंट नहीं जोड़े जाएँगे। तो इसीलिए बोला गया था कि जो नोवाक जोकोविच साहब है, जो कि वर्ल्ड नंबर वन है, इनकी वर्ल्ड नंबर वन रैंकिंग जा सकती है, क्योंकि विंबलडन जो जीता था वो मैटर ही यहाँ पे नहीं किया जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पे टेनिस के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें थोड़े फ्लॉज चल रहे हैं। एक तो प्रॉब्लम यह है कि टेनिस के एडमिनिस्ट्रेशन में बहुत सारे अलग अलग प्लेयर्स हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखो तो इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन अलग काम करता है, एटीपी जो मेंस टेनिस को रेगुलेट करता है वो अलग काम करता है, डब्ल्यूटीए जो वुमेन्स टेनिस को रेगुलेट करता है वो अलग काम करता है, चार ग्रैंड स्लैम अलग, ऑस्ट्रेलियन ओपन अलग, यूएस ओपन अलग, फ्रेंच ओपन अलग, विंबलडन अलग, ये सब अपना अलग ऑपरेट करते हैं और सब अपने अपने जगह पे बिल्कुल राजा हैं, अपने अपने जगह पे अपने अपने इंटरेस्ट के हिसाब से काम कर रहे हैं ये। फिर नेशनल टेनिस फेडरेशन भी एक है अलग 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 कंट्रीज का। तो कुल मिला के अगर आप देखो तो टेनिस का कोई सेंट्रल गवर्निंग फ्रेमवर्क नहीं है और उसके चलते होता ही है कि हर गवर्निंग फ्रेमवर्क अपने अपने डोमेन में अपने अपने हिसाब से मनमौजी तरीके से काम कर रहा है। और ऐसा बताया जाता है कि ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव फ्रेमवर्क है ना, ये आपस में एक दूसरे के ऊपर भरोसा नहीं करते, अपने अपने हिसाब से काम करते हैं, कभी ठीक तरीके से कोऑर्डिनेट नहीं करते, दूसरे पे भरोसा नहीं करते, कंपटीशन की भावना जरूरत से ज्यादा है। और इसीलिए अगर आप देखोगे तो यूनिलैटरल एक्शन है, जैसे विंबलडन ने ब्रिटिश सरकार के प्रेशर में आके रशियन और बेलारूसियन प्लेयर्स को निकाल दिया। अब इस बात को लेके एटीपी, डब्ल्यूटीपी, डब्ल्यूटीए सब काफी नाराज हो गए। फिर पहले भी ऐसे बहुत सी चीजें हुई, जैसे फ्रेंच टेनिस फेडरेशन ने क्या किया था कि पैंडेमिक के समय पे जो फ्रेंच ओपन था ना, जो कि नॉर्मल कर मई जून के समय पे होता है, इसको शेड्यूल कर दिया अक्टूबर में। अब सोचो अक्टूबर में फ्रेंच टेनिस फेडरेशन होगा यूएस ओपन के सिर्फ दो हफ्तों बाद, तो इससे तो प्लेयर्स को आराम का समय नहीं मिलेगा और भी बहुत से इशू आ जाते हैं। यूएस ओपन की जो टीआरपी है वो थोड़ी यहाँ पे अफेक्ट हो जाएगी। तो अगर ये करना था तो फ्रेंच ओपन को कम से कम यूएस ओपन से डिस्कस तो करना चाहिए था, लेकिन कोई डिस्कशन यहाँ पे नहीं हुआ। तो एक अजीब ही प्रकार का केओटिक ऑटम सीजन बन गया यहाँ पे टेनिस का। तो हर ऑर्गेनाइजेशन अपने अपने हिसाब से काम कर रहा है। फिर पहले क्या हुआ था कि जो वर्ल्ड नंबर वन थी फॉर्मर नाओमी ओसाका, इन्होंने रोलैंड गोरस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस को बॉयकॉट किया। तो जितने भी ग्रैंड स्लैम ऑर्गेनाइजर्स थे सब उसको धमकी देने लगे, फाइन लगाने लगे, सस्पेंशन करने लगे, लेकिन अलग अलग लोग अलग अलग हिसाब से चीजों को कर रहे थे, कोई भी एक प्रॉपर सेंट्रल कोऑर्डिनेशन नहीं था। फिर जब टेनिस स्टार पेंग शुई को चाइना के अंदर परेशान किया गया, टेनिस स्टार पेंग शुई ने चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ऑफिशियल्स के ऊपर इल्जाम लगाया, बोला कि सीनियर ऑफिशियल मुझे सेक्सुअली एक्सप्लॉइट कर रहा था। इस बात को लेकर डब्ल्यूटीए जो कि फीमेल को गवर्न करने वाली बॉडी है वो पूरी तरीके से सपोर्ट में आई पेंग शुई के और चाइना के अंदर होने वाले टूर्नामेंट्स को सस्पेंड किया। लेकिन एटीपी जो मेंस टूर्नामेंट को रेगुलेट करता है उसने कुछ नहीं बोला, उसने बस एक स्टेटमेंट रिलीज किया, ओपनली चाइना में होने वाले टूर्नामेंट्स को सस्पेंड नहीं किया।
तो यही सब देख के बताया जा रहा है कि ये जो टेनिस का गवर्नेंस फ्रेमवर्क है, एडमिनिस्ट्रेटिव फ्रेमवर्क है, ये सेंट्रली प्रॉपर तरीके से कोऑर्डिनेट नहीं कर रहा और ये यहाँ पे चीज है नहीं, तो ये प्रॉपर तरीके से चीजें काम कर नहीं रही हैं। इसी कंटेक्स्ट में देखा जाए तो एक सेंट्रल कोऑर्डिनेशन की बात की जा रही है और इस सेंट्रल कोऑर्डिनेशन के लिए टूर्स मर्जिंग की बात पहले रॉजर फेडरर और बिली जीन किंग जैसे जो विंबलडन सॉरी जो टेनिस प्लेयर्स हैं वो कर चुके हैं, लेकिन कोई भी सुनता नहीं है। ओके, रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट के बाद रशियन प्लेयर्स और बेलारूसियन प्लेयर्स के ऊपर सैंक्शन लगने चाहिए, नहीं लगने चाहिए, खासकर तब जब वो अपनी इंडिविजुअल कैपेसिटी में खेल रहे हैं और रशियन लीडरशिप के एक्शंस को क्रिटिसाइज भी कर चुके हैं, तो उनको हटा देना एक टूर्नामेंट से बिना बातचीत के, क्या ये सही था क्या ये गलत था, इसके ऊपर सबकी अपनी अलग-अलग राय हो सकती है। तो एंड में इस आर्टिकल में यही बोला गया कि भाई पूरे टेनिस, इंटरनेशनल टेनिस को एक सेंट्रलाइज्ड रेगुलेटरी बॉडी की जरूरत है, एक प्रॉपर डायरेक्टर और कमिश्नर की जरूरत है जो कि ऐसे क्राइसिस के समय पे टेनिस के एडमिनिस्ट्रेशन को सेग्रीगेटेड फ्रेमवर्क में ना दिखाए, प्रॉपर तरीके से एक सेंट्रलाइज्ड फ्रेमवर्क की तरह दिखाए जहां पे यूनिफॉर्म बेसिस पे और सिमिलर गाइडलाइंस और सिमिलर प्रोटोकॉल्स पे डिसीजन लिए जाते हैं, ना कि इनके डिसीजन बिल्कुल ही सेग्रीगेटेड नजर आए, जो कि यहाँ पे होता हुआ नजर आ रहा है। अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। The BJP AIADMK spat and rapprochement. Basically Tamil Nadu के अंदर एआईएडीएमके और बीजेपी ये अलाइज हैं या नहीं है, ये लड़ रहे हैं, दुश्मन है या दोस्त है। देखा जाए तो इस समय पे पावर में कौन है तमिलनाडु के अंदर? द्रविड़ मुनेत्र कज़ागम। अपोजिशन में जो प्रोमिनेंट तमिल पार्टी है वो है AIADMK, all India Anna Dravida Munnetra Kazhagam. और एआईएडीएमके अपने आप में बहुत बड़ी पार्टीज है, एमजी रामचंद्रन और जयललिता जैसे आप कह लो you know खतरनाक लीडर्स एसोसिएटेड रहे हैं इस पार्टी के साथ। लेकिन आज की डेट में कोई बड़ा फेस नहीं है एआईडीएमके के सामने। डीएमके को स्टालिन के फॉर्म में मिल गया है जो कि करुणानिधि के बेटे हैं, खैर वो एक अलग टॉपिक है। अब अपोजिशन में बैठा है एआईएडीएमके भी बीजेपी, लेकिन तमिलनाडु की मेन अपोजिशन पार्टी कौन है इसको लेकर अक्सर कर बहस होती रहती है। एआईएडीएमके का ये बोलना है, इनफैक्ट एआईएडीएमके के कुछ पर्सनल्स का ये बोलना है कि ये जो बीजेपी पार्टी की लीडरशिप है तमिलनाडु के अंदर, ये अपने आप को most prominent party of Tamil Nadu दिखाने की कोशिश करती है इन अपोजिशन। अभी रिसेंटली अगर आप देखिए तो ऐसे बहुत से इंस्टेंसेस देखने को मिले हैं जहां पे एआईएडीएमके के लीडर्स बीजेपी के साथ दोस्ती करते भी नजर आए और झगड़ते भी नजर आ रहे हैं। जैसे कि एआईएडीएमके के जो कोऑर्डिनेटर है ओ पनीरसेल्वम और जो को कोऑर्डिनेटर है एदाकद्दी के पलानीस्वामी, ये दोनों ही चाहते हैं कि बीजेपी के साथ इक्वेशन थोड़ी बनी रहे। लेकिन at the same point of time अगर आप देखो तो एआईएडीएमके के कुछ लीडर्स ओपनली बीजेपी के साथ लड़ते भी नजर आ रहे हैं। जैसे कि एआईएडीएमके के ऑर्गेनाइजेशन सेक्रेटरी सी पोनियान, ये बीजेपी के अगेंस्ट एक स्टेटमेंट देते नजर आए। इन्होंने क्या बोला? इन्होंने ये बोला कि अगर बीजेपी हद से ज़्यादा एक्सपेंड करती है तमिलनाडु के अंदर तो वो ए आई ए डी एम के का स्पेस खा जाएगी। मतलब BJP will expand in Tamil Nadu at the expense of AIADMK. मतलब अगर ए आई ए डी एम के मदद करता है बीजेपी की एक्सपेंड करने के लिए तमिलनाडु में, तो ए आई ए डी एम के का इन्फ्लुएंस कम हो जाएगा। ऐसा ओपनली यहाँ पे किसने बोल दिया? सी पोन्नैयन जी ने बोल दिया। जबकि अभी रिसेंटली देखिए तो रिसेंटली जो राज्यसभा में नॉमिनेशंस हुए ना, उसमें सी वी शानमुगम और आर धर्मार ये राज्यसभा में इलेक्ट हुए हैं, दोनों ही ए आई ए डी एम के के हैं और इनको इलेक्ट करवाने में बीजेपी ने मदद की है। तो इस कंटेक्स्ट में अगर देखा जाए तो एक तरफ तो कहीं ना कहीं ए आई ए डी एम के और बीजेपी के रिश्ते थोड़े नॉर्मलाइज होते भी नजर आते हैं और दूसरी तरफ लड़ाई होती भी नजर आती है। अब जब सी पोन्नैयन ने बीजेपी के अगेंस्ट बोला तो उसके बाद में बीजेपी ने भी ए आई ए डी एम के अगेंस्ट बोलना शुरू कर दिया। तो कुछ ए आई ए डी एम के की तरफ से लोग आए, जैसे कि खुद पलानीस्वामी और एडापड्डी पनीरसेल्वम, एडापड्डी पलानीस्वामी और पनीरसेल्वम दोनों ही कुछ हद तक बीजेपी को डिफेंड करते भी यहाँ पे नजर आए। बेसिकली अगर आप देखिए ए आई ए डी एम के के सेंट्रलाइज्ड गवर्नेंस के अंदर दो फैक्शंस नजर आ रहे हैं। एक फैक्शन ये है जो बीजेपी के साथ अपने रिश्ते को अच्छा रखना चाहता है, दूसरा फैक्शन ये है वो चाहता है कि बिल्कुल द्रविडियन पॉलिटिक्स में डिपेंडेंट रहो, इस नेशनल पार्टी बीजेपी को सेंट्रल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ तमिलनाडु में घुसने मत दो, क्योंकि तमिलनाडु के अंदर अगर बीजेपी डोमिनेंट होती है तो ए आई ए डी एम के की मदद से डोमिनेट होगी और एक बार डोमिनेट होगी तो वो ए आई ए डी एम के की जगह ही खा लेगी। देखिए ये बात तो बिल्कुल सही है कि अगर बीजेपी तमिल पॉलिटिक्स में आगे बढ़ेगी तो किसी ना किसी की तो जगह घेरेगी ना, तो वो ए आई ए डी एम के की जगह खेलेगी, वो डी एम के की भी जगह घेरेगी, वो बाकी पॉलिटिकल जगह पार्टीज की भी जगह घेरेगी, क्योंकि जगह तो लिमिटेड है, उस जगह में कुछ लोगों को आपने निकाल के अपने आप को सेट कर लिया। तो आप कह सकते हो एक प्रकार का इंटरनल डिसेंशन है किसके किसके बीच में, ए आई ए डी एम के के बीच में और बीजेपी के बीच में, जहाँ पे रिप्रोचमेंट भी नजर आ रहा है, एक दूसरे के साथ दोस्ती भी नजर आ रही है और थोड़ी बहुत दुश्मनी भी यहाँ पे नजर आ रही है। फिर भाई Bypolls results यहाँ पे निकल के आ चुके हैं। क्या बताया जा रहा है इस Bypolls results में? तो देखिए भाई रिसेंटली ही कुछ बाईपोल सीटों पे इलेक्शन हुए, उत्तराखंड में हुए, ठीक है ना, केरला में हुए और आप कह लीजिए उड़ीसा में हुए। केरला के बाईपोल इलेक्शंस के बारे में मैंने पहले भी एक एडिटोरियल में आपसे बात की। थ्रीकारा असेंबली में बाई इलेक्शंस हो रहे थे। इन बाई इलेक्शन से केरला की सरकार पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, क्योंकि केरला की स्टेट लेजिस्लेटिव की 140 सीटों में ऑलरेडी 99 एलडीएफ के पास है। लेकिन थ्रीकारा बाई असेंबली हमेशा से कांग्रेस का एक स्ट्रांग आप कह लो जोन रहा है। कांग्रेस की हमेशा से स्ट्रांग पोस्ट रही थी। अगर कांग्रेस को यहाँ पे एलडीएफ यानी कि ये जो पिनराई विजयन का कॉलिशन है हरा देता तो ओवरऑल अपने आप में रूलिंग कॉलिशन के लिए एक बड़ी बात होती है। इसलिए रूलिंग कॉलिशन और खुद पिनराई विजयन साहब कैंपेनिंग करते नजर आए थे थ्रीकारा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, लेकिन कांग्रेस यहाँ पे जीत गई। कांग्रेस के रेवोल्यूशनरी लीडर पीटी थॉमस साहब जीते थे कहाँ से? पहले थ्रीकारा से, अब उनकी वाइफ उषा थॉमस यहाँ पे जीत गई हैं।
समझ गए बात को? तो ओवरऑल आप कह लो कि थ्री कारा असेंबली में कांग्रेस ने जीत के अपनी रेलेवेंसी प्रूव कर दी है। बेसिकली सिल्वर लाइन, ये जो रेलवे प्रोजेक्ट बन रहा है आपका केरला के अंदर, इसको भी यहाँ पे इलेक्शन एजेंडा बनाया गया था। मुस्लिम्स वर्सेस क्रिश्चियंस को भी यहाँ पे इलेक्शन एजेंडा बनाया गया था। कांग्रेस वर्सेस सीपीआई, इसको भी एजेंडा बनाया गया था। अभी के लिए यहाँ पे कांग्रेस जीतती हुई नजर आई है। सिमिलरली अगर बात की जाए तो ओडिशा की जो ब्रजराज नगर असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो बाई इलेक्शन हुए, वहाँ पे बीजू जनता दल के कैंडिडेट अलक मोहंता जीत गई हैं। अलका मोहंता, अलका मोहंती से पहले यहाँ पे जो इनकम्बेंट लेजिस्लेचर थे वो किशोर मोहंती साहब थे। किशोर मोहंती साहब की मौत हो गई थी तो अलका मोहंती यहाँ पे खड़ी हुई थी और वो यहाँ पे जीत गई है। दूसरे नंबर पर आई कांग्रेस, तीसरे नंबर पर आई भारतीय जनता पार्टी। बीजेपी के लिए कहा जा रहा है कि लंबे समय से वो ओडिशा की पॉलिटिक्स में घुसना चाहते हैं, बीजू जनता दल को हराना चाहते हैं, लेकिन अभी के लिए चीफ मिनिस्टर नवीन पटनायक अपनी कुर्सी के ऊपर बने हुए हैं। और वहीं पे बात की जाए उत्तराखंड में, तो उत्तराखंड के अंदर पुष्कर सिंह धामी साहब चीफ मिनिस्टर हैं, लेकिन वो एक ऐसे चीफ मिनिस्टर हैं जो कि एमएलए का वोट हार गए थे। He was not an MLA. Uttarakhand में जब इलेक्शंस हुए थे तो बीजेपी की सरकार तो बन गई थी, लेकिन पुष्कर सिंह धामी साहब जो कि चीफ मिनिस्टर हैं वो एमएलए की सीट नहीं जीत पाए थे। तो ये do and die था उनके लिए। अगर वो यहाँ पे एमएलए की सीट नहीं जीत पाते तो वो चीफ मिनिस्टर नहीं रह पाते। अब चूँकि वो बन गए हैं एमएलए तो चीफ मिनिस्टर रहेंगे। अपने आप में ही इस पर्टिकुलर सीट को मेंटेन कर पाना ही चैलेंज होगा पुष्कर सिंह धामी साहब के लिए, चूँकि उत्तराखंड की पॉलिटिक्स भी आसान नहीं है। तो बेसिकली रिसेंटली जो Bypolls हुए हैं वो बाईपोल बता रहे हैं कि भले ही वो एक या दो सीटों के लिए थे, लेकिन उनकी इंपॉर्टेंस किसी भी तरीके से कम नहीं थी। एक बाईपोल चीफ मिनिस्टर की सीट को डिसाइड कर रहा था, दूसरा बाईपोल कांग्रेस की इंपॉर्टेंस को डिसाइड कर रहा था, और तीसरा बाईपोल बीजू जनता दल वर्सेस बीजेपी की लड़ाई को डिसाइड कर रहा था। और चलते हैं अपने आखिरी आर्टिकल की तरफ on Corbevax booster dose. Recently जो इंडियन ड्रग रेगुलेटर है, drug controller general of India DCGI, इसने ये बोला कि भाई कॉर्बेवैक्स को एज अ booster dose हम अलाउ करेंगे 18 साल से ज्यादा के जो लोग हैं उनके अंदर। और खास बात, ये जो booster डोज होगा ये Heterologous होगा। Heterologous मतलब क्या है? देखिए, किसी ने कोवैक्सीन की वैक्सीन लगाई, किसी ने कोविशील्ड की वैक्सीन लगाई, और इस साल के 10 जनवरी से ही booster डोज अलाउ कर दिए गए। तो अब तक जो booster डोज लग रहे थे वो ऐसे लग रहे थे कि जिसने दो कोवैक्सीन की वैक्सीन ली उसका booster डोज भी कोवैक्सीन का होगा, जिसने दो कोविशील्ड ली उसका booster डोज भी कोविशील्ड का होगा। लेकिन अब अगर आपने कोवैक्सीन की वैक्सीन ली तो कॉर्बेवैक्स ले सकते हो booster डोज, कोविशील्ड लिए तो भी कॉर्बेवैक्स आप ले सकते हो booster डोज। और ये कौन से बेसिस पे बताया जा रहा है? तो रिसेंटली ही सेग्रीगेटेड बेसिस पे कुछ स्टडीज कंडक्ट की गई हैं, कुछ क्लिनिकल ट्रायल्स कंसिडर कंडक्ट किए गए। उन क्लिनिकल ट्रायल्स में यह पता चला है कि भाई जो डोज आपने ओरिजिनल लिया था जिस भी वैक्सीन का, अगर उससे अलग आप booster डोज ले रहे हो, जैसे फॉर एग्जांपल आपने कोवैक्सीन ली अपनी नॉर्मल वैक्सीनेशन में और उसके बाद booster डोज आपने कोवैक कोविशील्ड का ले लिया या फिर कॉर्बेवैक्स का ले लिया, तो उस केस में जो आपका इम्यून रिस्पॉन्स है वो ज्यादा होगा। ये कुछ स्टडीज ने बनवाया है, बताया है, including one study by Christian Medical College. तो जो बायोलॉजिकल ई की कॉर्बेवैक्स वैक्सीन है, इसके Heterologous booster वैक्सीन को अप्रूव कर दिया गया है सरकार के द्वारा। लेकिन यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पुटअप किए जा रहे हैं। क्वेश्चंस इस बेसिस पे पुटअप किए जा रहे हैं कि देखिए, जब भी आप बूस्टर डोज लोगे कुछ समय के लिए तो आपका इम्यून रिस्पॉन्स अच्छा होगा ही होगा, चाहे आप सेम वैक्सीन का बूस्टर डोज ले रहे हो चाहे आप डिफरेंट वैक्सीन का बूस्टर डोज ले रहे हो। तो कुछ सेग्रीगेटेड स्टडीज के आधार पर, कुछ सेग्रीगेटेड एनालिसिस के आधार पर आप ये कंफर्म नहीं कह सकते कि जो Heterologous booster डोज है वो ज्यादा इफेक्टिव है और होमोलॉजस नहीं है। अभी तक I hope आपको हेट्रोलॉजस और होमोलॉजस बूस्टर डोज के बीच का फर्क समझ में आ गया होगा। होमोलॉजस बूस्टर डोज मतलब आपने पहली दूसरी डोज कोवैक्सीन की ली तो बूस्टर भी कोवैक्सीन का लिया, आपने पहली दूसरी वैक्सीन कोविशील्ड की ली तो बूस्टर भी आपने कोविशील्ड का लिया, तो ये हो जाएगा होमोलॉजस। हेट्रोलॉजस क्या होगा कि आपने कोविशील्ड की पहली दो डोजेस ली और बाद में आपने कॉर्बेवैक्स का बूस्टर डोज ले लिया, तो जो इनिशियली आपकी फर्स्ट और सेकंड डोज की वैक्सीन थी उससे अलग आपने यहाँ पे बूस्टर डोज लिया, तो उसको आप बोलोगे हेट्रोलॉजस। तो इस समय पे जो भी थोड़े बहुत ट्रायल्स हुए हैं फेज थ्री के, उसके बेसिस पे हेट्रोलॉजस इम्यूनिटी को बड़ा अच्छा बताया जा रहा है, लेकिन एक्चुअली में ग्राउंड लेवल पे ये बात हम बहुत ज्यादा कन्विंसिंग तरीके से प्रूव नहीं कर पाए हैं कि भाई heterologous booster doses are way way more efficient than homologous. तो अभी के लिए इनिशियल कुछ स्टडी के बेसिस पे और बिना नटागी के कॉन्करेंस के, नतागी मतलब national technical advisory group of immunisation, अब तक national technical advisory group of immunisation ने हेट्रोलॉजस वैक्सीनेशन को हाँ नहीं भरा है। हालाँकि आगे बताया जा रहा है कि ये भी हाँ बोल देंगे, बट ओवरऑल सरकार को जल्दी नहीं करनी चाहिए, प्रॉपर तरीके से नटागी के रिकमेंडेशंस का इंतजार करना चाहिए, प्रॉपर तरीके से डाटा प्रूव करना चाहिए कि हाँ भाई हेट्रोलॉजस वैक्सीनेशन सही है और सेफ है, उसके बाद ही आप हेट्रोलॉजस वैक्सीनेशन को एक मेजर बेसिस पे अप्रूव करो, ये बताया जा रहा है। मतलब कुछ रिजल्ट्स के आधार पर हेट्रोलॉजस वैक्सीनेशन को, बूस्टर डोजेस को होमोलॉजस बूस्टर डोजेस से ज्यादा इफेक्टिव मान लेना और उनको बहुत तेजी से ग्राउंड लेवल पे प्रमोट करना, ये एक सही अप्रोच नहीं बताई जा रही है। Let's see नटागी इसके बारे में क्या बोलता है, नेशनल टेक्निकल एडवाइजरी ग्रुप यहाँ पे क्या बोलता है, इसकी रिपोर्ट आनी बाकी है। तो ये था आज का एडिटोरियल डिस्कशन दोस्तों। I hope आज के एडिटोरियल डिस्कशन में कुछ ना कुछ आपको यूजफुल जानने को मिला हो। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जरूर जाइएगा दोस्तों। चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है दोस्तों। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ आप you know इस चैनल को शेयर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें, उससे काफी मदद मिलेगी। Have a great difference, good bye. Super thanks का ऑप्शन और ज्वाइन बटन का ऑप्शन दबा के जाना।